नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल पर। आज हम आपको सर्दियों में अमरूद खाने के कुछ फायदों के बारे में बताएंगे। अमरूद खाने में बहुत ही स्वादिष्ट होता है, सेहत के लिहाज से भी उतना ही उपयोगी यह होता है। दरअसल अमरूद में विटामिन सी बहुत अधिक मात्रा में पाया जाता है। इसके अलावा इसमें खनिज और अन्य विटामिन्स भी बहुत अधिक मात्रा में पाए जाते हैं, जो शरीर को कई तरह की बीमारियों से बचाने में मदद करते हैं। ठंड में अमरूद खाने के बहुत सारे फायदे होते हैं। तो चलिए दोस्तों, आज हम आपको उन्हीं में से कुछ फायदों के बारे में बताएंगे। सबसे पहले एक निवेदन उन सभी दर्शकों से जो आज पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं, कृपया हमारे चैनल की सदस्यता को ज़रूर ले लें ताकि आप हमसे जुड़े रहें, हमारे द्वारा दी गई जानकारी को रोज़ देख पाएँ और उनसे फ़ायदा भी उठा सकें। साथ ही सही जानकारी के लिए इसे अंत तक ज़रूर देखिएगा। अमरूद में विटामिन सी भरपूर मात्रा में मौजूद होता है। अन्य सिट्रिक फल जैसे कि संतरे की अपेक्षा अमरूद में चार गुना अधिक विटामिन सी होता है, जो आपकी सेहत के साथ-साथ सुंदरता के लिए भी बेहद फायदेमंद होता है। रोजाना अमरूद खाना आपके रक्तचाप के संतुलन को बनाए रखता है, साथ ही आपकी त्वचा को झुर्रियों और अन्य समस्याओं से बचाकर आपको जवां बनाए रखने में भी मदद करता है। कब्जियत या पाचन संबंधी अन्य समस्याएं होने पर अमरूद खाना बेहद ही फायदेमंद होता है। यह आपके पाचन को बेहतर बनाता है और पेट की गड़बड़ियों से भी निजात दिलाने में आपकी मदद करता है। अगर आप रोजाना अमरूद का सेवन कर रहे हैं तो आपके रक्त में शर्करा का स्तर नियंत्रित रहेगा। इसके अलावा फाइबर से भरपूर अमरूद आपके शरीर में शर्करा के पाचन में सहायक होगा, साथ ही इंसुलिन की मात्रा भी बढ़ा देगा। मोटापा और कोलेस्ट्रॉल कम करने में भी अमरूद खाना एक बेहतरीन उपचार माना जाता है, जो आपको भरपूर ऊर्जा देने के साथ-साथ कोलेस्ट्रॉल के स्तर को कम करता है और आपके वजन को कम करने में भी आपकी मदद करता है। अगर आपको थायराइड संबंधी समस्या है तो आपके लिए सबसे बेहतरीन उपाय है अमरूद का सेवन करना। यह हार्मोन्स में संतुलन बनाए रखने में काफ़ी मददगार होता है और थायराइड ग्रंथि की समस्याओं में भी फायदेमंद होता है। तो दोस्तों, यदि आपको आज की हमारी जानकारी अच्छी लगी हो तो इसे लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर कीजिएगा। इसे देखने के लिए आप सभी को बहुत-बहुत धन्यवाद।